घटना मियोरपूर थाना शेतर के पड़री गाउं के चप्रा टोले की मियोरपूर वन शेतर के ग्राम पुंचायत पड़री के चप्रा टोले में वन से पानी की तलास में आये हीरन कुए में गिर गए जिने कड़ी मशक्कत के बाद निकाला गया कुए में गिरे ग्रामिनों ने हीर्णों को देखा और वनवी भाग को सूचना दी सूचना मिलने के बाद मोके पर पहुंची वनवी भाग की टीम द्वारा ग्रामिनों के साथ मिलकर बड़ी मचकत के बाद दोनों हीर्णों को बाहर निकाला गया और उन्हें जंगल में छोड़ दिया गया एक हीरन भागता हुआ जंगल में चला गया जबकि दूसरा वही पास में गिर गया और उसकी मौत हो गई ग्रामिनों ने कहा कि दोनों हिर्णों को अगर वन विभाग रेंज कार्याली ले जाता और उनकी पशुट डॉक्टरों से जांच करा के उन्हें वापस जंगल में छोड़ देते तो शायद एक हिरन की जान बच जाती वहीं डिप्टी रेंजर दिनेश कुमार का कहना है दोनों वन जीव भोजन की तलाश में एक गाउँ में आये होंगे तथा रात होने के कारण दोनों कुए में गिर गए, मोके पर जावन विभाग की टीम ने दोनों हीर्णों को कुए से स्रक्षित निकाला था, तथा दोनों को जंगल के पास छोड़ दिया गया था, लेकिन दोनों में इसे एक नर्थी और एक माधा थी, नर्थ तुरंत जंग जानवर की चपेट में पड़ा हुआ जानवर, यहां से जो भाज चुके तो भाज कर अपना खुदाई सुरू कर दिये होंगे, इसके बाद भागते भागते जब आये इधर से, इधर से आने में पच्छी की उत्तर की कोना से लेकर पुरू की कोना तक इन लों की आने का सं बवली पढ़ गया तो निकल गया होता भालगती की इसकी ऩूटे तो बंच की और ईंप है हमारे पड़क हो कर अपना समय बिता रहें अब हमारे पड़ी गराम सभा का जनता गरामासियों बहुत भाई बहिनों यहां उपस्तित हुए हैं मगर किसी का कबजा नहीं है निकालने के लिए अगर घर का जानवर होता तो जाक बांद लेते रसरी से तो निकाल लेते मगर इनको बाढ़ने का आव सकता नहीं है यह नगीचे जाने नहीं देंगे जानवर अरे जो हिरन मरी है जो चितल चितल इसको बोलते हैं इसका मौत कैसे हुई भोर में लगभग पांच बजे लाल लुलाई सानफ लाल जी ग्राम पड़री टोला चप्रा ठाना मेल पुरसोन भद्र के घर के पास खेत में कुणा था जिसमें नर औव माधा दोनों चितल कुईयों में गिर गए उसमें गाउं के और बन कर्मियों द्वरा निकाला गया निकालने के बाद नर औव माधा दोनों जो है कि जंगल की तरफ भगे नर तो जंगल की तरफ भाग गया लेकिन जो मादा थी समवतो पिगनेंट थी इसलिए एक मेड नाला टाइप के था वहां गिरी और इसकी मौत हो गई फिर उसको उठवाका के रिंज पर से लाए और पोस्ट माडम की करवाई चल लए